हे गाइस करते हैं easy glowy makeup for winter. तो फर्स्ट मैंने निविया की मॉइस्चराइज़र क्रीम को लिया, उसे मसाज किया और then absorb होने के लिए छोड़ दिया। फिर मैंने सेकंड यूज़ किया है एक्वालॉजिका की सनस्क्रीन, जो कि विंटर्स के लिए बहुत ही अच्छी है अगर आपकी ड्राई स्किन है तो। फिर मैंने स्विस ब्यूटी का इल्यूमिनेटिंग प्राइमर लिया है, जो कि अच्छा ग्लोई स्किन को बना देता है। फिर मैंने एज अ लिपस्टिक को यूज़ किया कलर करेक्टर के लिए। फिर मैंने इनसाइट का फाउंडेशन लिया है, जिसे मैंने अच्छे से ब्लेंड किया, जो मेरे कलर टोन से काफ़ी मैच करता है। आप चाहे तो ब्रश से भी ब्लेंड कर सकते हैं। Then अपने फेस को स्लिम दिखाने के लिए कॉन्टोर किया है मैंने फोरहेड, अपने आईज़ पर और चीक्स पर, जॉ लाइन पर। आईज़ पर मैं इसलिए करती हूँ ताकि हुडेड आईज़ थोड़ी सी दिखे और लिफ्ट भी करती हैं वो। फिर ब्लश के लिए ऐसा मैंने लिपस्टिक को यूज़ किया है, क्योंकि स्विस ब्यूटी की थी थोड़ी क्रीमी है, अच्छा खासा ब्रश मतलब उससे हो जाता ब्लेंड। फिर मैंने इनसाइट का कंसीलर यूज़ किया है। अगर इसे ज़्यादा देर तक रखो तो ये मैट हो जाता है, इसलिए साथ के साथ ही आपको ब्लेंड करना पड़ता है। फिर मैंने यहाँ हल्का सा ब्लश को लगाया, फिर हाइलाइटर ताकि शाइनी फेस दिखे। फिर आई शेडो के लिए मैंने एक pink eye shadow transition colour लिया है, जिसे मैंने अच्छे से ब्लेंड किया है ताकि कहीं भी हार्श लाइन ना दिखे। और उसी को मैं अपने लोअर लैश लाइन पर स्मज करूँगी एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से। फिर यहाँ मैंने लाइनर नहीं लगाया था, लेकिन आई शेडो एक ब्लैक कलर का लिया, जिसे मैं फ्लैट ब्रश की हेल्प से wingeyeliner ही, ही लगा लूँगी। तो मैं थोड़ा थोड़ा स्मज भी कर रही थी ताकि कहीं भी पैची ना दिखे वो। और इनर साइड पे हाइलाइटर, then white काजल। फिर यहाँ मैंने स्विस ब्यूटी का क्रेज़ मस्कारा यूज़ किया है, काफ़ी अच्छी खासी वॉल्यूम दे देता है ये आईलैशेस को, ताकि आपको लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। फिर मैंने अपने आईब्रोज़ को सेट किया, बहुत लाइटली ही कर दिखाना था मेरे को। फिर यहाँ मुझे न्यूड लिप चाहिए थे, तो जिसके लिए मैंने स्विस ब्यूटी की lipliner यूज़ किया है। फिर ब्लश से थोड़ा सा टचअप दिया उसे, जो मुझे कलर चाहिए था। तो ये फाइनल लुक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।